विश्वकर्मा पूजा के दिन साक्षात नाग नागिन का जोड़ा दिख गया यहाँ पर मुझे। इसको पकड़ने का मन कर रहा मेरा।
I don't understand why you're thinking of you had me at low.
Hey guys, good morning, welcome to my second vlog. First vlog आप सभी ने देख ही लिया होगा, जिसमें आप सभी का मुझे प्यार और सपोर्ट दोनों मिला। I hope आगे को भी यूं ही आशीर्वाद बनाए रखिएगा। सुबह के बज रहे सात, तो आज के दिन की शुरुआत भी हो चुकी है। मेरे दिन की रोज़ शुरुआत भगवान भोलेनाथ जी के दर्शन से होती है, क्योंकि हमारे घर के सामने आगे है छोटा कैलाश पर्वत। चलो आज आपको भी दर्शन कराते हैं। वो देख रहे हैं सामने छोटा सा, आपको भी दिख रहा होगा। सो गाइस, ये रहा हमारा गांव। यहाँ का बहुत अच्छा प्यारा नज़ारा है। आज मैं पूरा भीग चुका हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है इधर, नदी नाले पूरे उफान पर हैं। तो गाइस मम्मी ने कर लिया है नाश्ता तैयार। नाश्ते में दही, पूड़ी और अचार है। सो गाइस आज का दिन होने वाला है बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग, क्योंकि मैं जा रहा हूँ ग्राउंड, वहाँ सारे भाई लोग भी आ चुके हैं। आज होने वाला है बहुत बड़ा एंजॉय। तो चलो जाके देखते हैं क्या प्लानिंग बनती है।
I don't understand why you're thinking of you I don't understand why you're thinking of you had me at low.
So guys finally पहुंच चुका हूँ स्कूल के ग्राउंड पे। इन लोगों का चल रहा है यहाँ क्रिकेट।
मस्त एकदम फाइव स्टार होटल के शेफ देख सकते हैं आप। ये इनका क्या कहते हैं, <laughs> बहुत बढ़िया।
पर्सनल धंधा है। सो गाइस हमारा प्लान बन चुका है मैगी बनाने का, और मैगी हमारी तैयार हो रही है। पता नहीं नेपाली लैंग्वेज में क्या बोल रहा है। सो गाइस बड़ा पोपट हो गया, एक लड़का मैगी के हमारे पतीले को उठा के ही ले चल दिया। अब पता नहीं कहाँ ले जाएगा, सब लोग उसके पीछे भाग रहे हैं।
I don't understand why you're thinking of you had me at low.
ये हमारे रशियार भाई साहब, देखिए संपर्क कर सकते हैं आप इनको सस्ती मस्ती कैटरिंग के लिए।
ये है गाइस आंवले का पेड़, इसमें जितनी पत्तियां नहीं उससे ज़्यादा फल लटक रहे हैं। बाद में इसकी टहनियाँ टूट जाएंगी, इसको देख के ऐसा लग रहा। ये है हमारी भैंस, मम्मी जी ने पाल रखी है और अभी दूध भी देती है। मारने के लिए भी आएंगी, डर लग रहा है इनको देख के।
और ये रही हमारी गौ माता, इनको पूरे सत्रह साल हो चुके हैं। दूध देना तो बहुत दूर की बात है, ये हमें गौमूत्र तक भी नहीं देती है। गौमूत्र जब हमें चाहिए तो हम पड़ोस से लेके आते हैं, लेकिन मम्मी जी बोलती हैं कि उनको पूरी उम्र भर पालना है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि दूध नहीं दे रही तो हम पालेंगे नहीं। जब भी हम इधर उधर जाते हैं रोडों में और जंगलों में भटकते हुए आवारा पशु गाय दिखते हैं हमें, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ये काम बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना भी नहीं चाहिए। जब तक दूध खा रहे हैं तभी तक पालते हैं, उसके बाद नहीं पालते हैं, उनको भगा देते हैं घर से। सो गाइस फाइनली पहुंच चुका हूँ घर और आज है विश्वकर्मा पूजा। आप सभी को विश्वकर्मा की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज मेरे पीछे दिख गए हैं मुझे नाग नागिन का जोड़ा।
नाग और नागिन का जोड़ा दिख रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है यहाँ पर। एक मेल है एक फीमेल है। नाग जी तो बहुत बड़ा है।
मैं बिल्कुल भी डर गया था। मुझे सांपों को देख के बहुत ज़्यादा डर लगता है, लेकिन आज पता नहीं मैं बिल्कुल भी नहीं डर रहा हूँ इनको देख के, क्योंकि दो जोड़े में है ना, एक नागिन है एक नाग है। नाग बहुत बड़ा है, नागिन थोड़ा छोटी है उससे। आपको भी दिखाता हूँ।
तो गाइस नाग जी और तो निकल गए अपने घर को और नागिन बच गई यहाँ पर।
नाग और नागिन जा चुके हैं अपने घरों को। मम्मी पापा गए खेतों में, तो मुझे भी जाना पड़ेगा घास लेने के लिए, क्योंकि मम्मी पापा की थोड़ा हेल्प भी हो जाती है। तो आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching, bye. इसको पकड़ने का मन कर रहा मेरा।